अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप सब कैसे हैं? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। आज मैं आपके लिए बहुत ही हेल्दी और एनर्जी से भरपूर coconut milk shake लेकर आई हूँ। ये मैं आपको बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से बनाना सिखाऊंगी। गर्मियों का ये बेस्ट मिल्क shake है। चले ही मज़ेदार सा coconut milk shake बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हमें चाहिए एक अदद कोकोनट। इसको दो हिस्सों में डिवाइड कर लें। ये हमने दो हिस्सों में डिवाइड कर लिया। अब इसके ऊपर वाली स्किन उतार देंगे। ये हमने उतार दी है। अब इसको कद्दूकश कर लेंगे। इस तरीके से कद्दूकश कर लें इसको। इसको हमने कद्दूकश कर लिया और हाफ कोकोनट यूज़ हुआ है। और एक हमें जग चाहिए, इसमें ये डाल दें। अब इसमें हम ऐड करेंगे दो कप दूध के। ये इसमें डाल के इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लें। ये हमने ब्लेंड कर लिया है। ये देखें इस तरह होना चाहिए। इसको हमने अच्छे से ब्लेंड करना है। अब इसको हम छान लेंगे। छानने के लिए हमें एक बाउल चाहिए और एक छन्नी चाहिए। इस तरीके से इसमें डाल दें। इस तरीके से प्रेस करें ताकि जो कोकोनट मिल्क है वो अच्छे से निकल जाए। इसको भी हम ये हम वेस्ट नहीं करेंगे। इसकी आप चटनी भी बना सकते हैं और ये मिठाई भी बना सकते हैं। ये देखें कोकोनट मिल्क हमारा बिल्कुल रेडी है। और अब हमें चाहिए इलायची powder one teaspoon, two tablespoon हमें चाहिए शुगर और एक जग चाहिए हमें। इसमें कोकोनट मिल्क डाल दें। कोकोनट मिल्क हमने डाल दिया। इसमें हम डालेंगे वन टीस्पून इलायची पाउडर, शुगर डाल देंगे टू टेबलस्पून। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आइस हमें चाहिए, ये भी इसमें डाल दें। अब इसमें हम ऐड करेंगे हाफ कप मिल्क का। इसको अच्छी तरह ब्लेंड कर लें। ये देखिए हमने इसको अच्छे से ब्लेंड कर लिया। मिल्क shake जो है हमारा बिल्कुल रेडी है। अब हमें दो ग्लास चाहिए, इसमें ये मिल्क shake डाल देंगे। ये देखिए मिल्क shake हमने डाल दिया। अब इस पर बारीक सा कोकोनट डाल दें। इस तरीके से आप सर्व करें। अब इसमें स्ट्रा लगा दें।
Coconut milk shake हमारा बिल्कुल रेडी है। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो आप मेरी रेसिपीज़ अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और मुझे अपना फीडबैक देते रहें। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।